रेखा अपने ज़माने की बोल्ड एक्ट्रेस थी। उनकी बातें बहुत ही मॉडर्न थी और आज के ज़माने की वो सोच रखा करती थी उस दौर में ही। ऐसे में ईयर 1975 में रेखा ने एक ऐसा इंटरव्यू दिया था जो अब चर्चा का विषय बन रहा है, क्योंकि रेखा ने तब अपने बॉयफ्रेंड के बारे में खुलकर बात की थी और कहा था कि मेरे बॉयफ्रेंड को तो जल्दी घर जाना होता है दूध पीने के लिए। एक्चुअली ये इंटरव्यू रेखा ने 1975 में स्टारडस्ट मैगजीन के लिए दिया था। इस मैगजीन ने तब अपना एक सेगमेंट निकाला था, what I hate in my mate. इस सेगमेंट के तहत कई सेलिब्रिटीज से उनके पार्टनर की एक बुरी आदत के बारे में पूछा गया था। इसमें रणधीर कपूर भी थे, डेनी थे, शर्मिला टैगोर थी। इन सभी सेलिब्रिटीज से इनके पार्टनर्स की एक एक बुरी आदत पूछी गई थी। रेखा से भी पूछा गया था, लेकिन रेखा ने जो कुछ कहा वो हैरान कर देने वाला है। कहा जाता है कि उस दौर में रेखा एक्टर किरण कुमार को डेट कर रही थी और तभी रेखा ने एक्टर किरण कुमार को लेकर इस मैगजीन को इंटरव्यू में कहा था कि मुझे अपने बॉयफ्रेंड में सबसे बुरी बात ये लगती है कि हम लोग लेट नाइट कभी भी साथ में नहीं गुजार सकते हैं, क्योंकि मेरे बॉयफ्रेंड को शार्प टेन ओ क्लॉक घर जाना होता है दूध का ग्लास पीने के लिए। मेरे बॉयफ्रेंड की ये आज्ञाकारी बेटे होने वाली जो आदत है ये मुझे काफ़ी परेशान करती है। इसके आगे रेखा ने ये भी कहा कि आपको नहीं लगता है कि मुझे मेरी ज़िंदगी में जितने भी मिले उतने मामास बॉय ही मिले। कुछ इस तरीके से रेखा ने ये इंटरव्यू दिया था। हालांकि तब ये इंटरव्यू इतना वायरल नहीं हुआ था, लेकिन अब ये इंटरव्यू बहुत वायरल हो रहा है। खैर, ये वो टाइम था जब रेखा बहुत बोल्ड थी। amitabh की एंट्री उनकी ज़िंदगी में होनी बाकी थी, लेकिन जैसे ही amitabh की एंट्री रेखा की लाइफ में हो गई, उसके बाद रेखा के बात करने के तरीके में और उनके इंटरव्यूज़ भी काफ़ी अलग होने लगे।